चले अब खबरे विस्तार से बता दे लखनाउसी बड़ी खबर है लश्मन टिले वाली मस्जित पर सुनवाई आज होने जा रही है मुस्लिम पक्ष का सुनवाई का अफसर हुआ है समाप्त कोट में आज सिर्फ हिंदू पक्ष की बहस सुनी जाएगी सीनियर डिविजन की कोट नंबर पैंतालिस में होगी सुनवाई तो मैं तको जानकारी आप तक पहुचा रहे जहां लश्मन टिले वाली मस्जित पर सुनवाई का अफसर समाप्त हो चुका है और आज हिंदू पक्ष को सुना जाएगा इस पे सुनवाई आज होने जा रही है तो लखना उसे सब्सक्राइब जानकारी जहां लश्मन टिले वाली मस्जित पर सुनवाई आज होने जा रही है लश्मन टिले वाली मस्जित पर आज कोट अपना फैसला सुनाएगा और मुस्लिम पक्ष सुनवाई का अफसर उनका समाप्त हो चुका है आप हिंदू लश्मन टिले वाली मस्जित का है जहां पर सुनवाई होने जा रही है और हिंदू पक्ष आज बहस करेगा हिंदू पक्ष की तरफ से आज बहस सुने जाएगी सीने डिवीजन कोट नंबर पैंतालिस में ये सुनवाई होने जा रही है मुसलिम पक्ष का सुनवाई का अफ सर हुआ है समार तो बता दे कि हिंदू पक्ष को आज सुना जाएगा और ऐसे में आज सुनवाई होनी जा रही है और सीनिय डिविजन की कोड नंबर पैंतालिस में ये सुनवाई होगी आज पुरा मामला रश्मेर टेले वाले मस्जित पर सुनवाई का है जिस पर आज हिंदू पक्ष बहस करेगा इससे पहले मसलिम पक्ष की बात सुनी गई थी कोड़ द्वारा और आज हिंदू पक्ष सुनवाईगा प्रियम पाठक मार सर्जुड चुके हैं जारा जानकारी के लिए प्रियम कितनी बज़े सुनवाई होने जारी है क्या को जानकारी है पूरा हो चुका है उसको टाइम दिया गया था और आज हिंदू पक्ष की बहस है वो पकोड़ में सुनी जाएगी सीनियर डिविजन की कोट में जो है यह सुनवाई हो गी और कोट की संख्या है वो 45 नमर कोट में आज इस मसले को लेकर पूरी सुनवाई जो है वो की जाएगी यह सुनवाई काफी दिनों से चलते आ रही है यह केस और इससे पहले मुस्लिम पक्ष्ट की तरफ से भी अपनी दलीले रखी गई थी कोट में प्रियम पूजा की मांग यहां पर उठाई जा रही है जिसके वजह से मामला कोट तक पहुंच गया है प्रियम पिल्कुल देखे इस पूरे मामले के बात पिलिया तो हिंदु पक्ष्ट यह है वो टिर्यंड मंजित पर बने हुए लिएश्वर महादियो मंदिर में पूजा अच्ञा की वांग वो कर रहा है और उसी को लेकर इस को बहुत चल लई है मामला जो है वो अब नियाले तक पहुचा है नियाले में इस मामले को लेका सुनाई चल लए है कोट अभी देखना होगा अभी इसमें क्या कोश जो है वो सुनाई करता है इससे पहले मुस्लिम पक्ष के और से क्या दलीले दी गई थी कोट में मुस्लिम पक्ष की और से अभी है तरह से उसमें रखे गयाँ और इसमें इस बात कोई तरीके से शीरेशा ही में की लिए और ये कहाते हैं कि उनकी आस्टा के साथ में किलवार किया जा रहा है इसको जाता है हिंदुपक्ष के तरह से चुता जा रहा है कि इसमें तीलेश्वर महादेर मंदिर बना हुआ है और इसलिए उसमें पूजा अर्षिनाज करने की वहां पर मामू है वह हिंदुपक्ष की जा रही है इस मज़िद में अभी इस तरीके को भी जो आदे से वह नहीं आया है जरूर देखना होगा जिए जाएंगी उसके बार देखने होगा कोड़ की सब्सक्राइब बतादे एप में होगी आयोद्या की पुरानी और पूरी जानकारी तो जानकारी आप तक पहुचा रही है जहां 31 भाशाओं में आयोद्या का टूरिस्ट गाइट एप बनने जा रहा है एप में होगी आयोद्या की पूरी जानकारी आयोद्या के महत्पून स्तलों की होगी जानकारी परिवन के सादनों के बारे में भी यहां पे संस्रिक जानका जानकारी दी जाएगी तो 31 भाइशाओं में बनेगा आयोधिया का टूरिस्ट काइट एप जिससे हर किसी को मदद मिल पाएगी आयोधिया में असानी से कोई भी घूम सकेगा और बटाने कि इस तलों की इसमें पूरी जानकारी होगी कहा कौन सा मार के कौन सा स्तल है परिवन के साधनों के बारे में भी इसमें जानकारी दी जाएगी पार्किंग स्तल मल्टी लेवल पार्किंग की जानकारी भी इस एप में आपको मिल जाएगी प्रमोख ठहराव इस तलों का पूरी तरीके से विवरन दिया जाएगा रेलवे वस्त विमान की सिवाव के साथ भी अन और इसमें बताने की अलग अलग चीजों के बारे में जानकारी आप आसानी से प्राप्त कर पाएंगे अभिनाव आनंद मासा जोड़ चुके हैं जारा जानकारी के लिए अभिनाव एक नई पहल 31 भाशाओ में टूरिस्ट गाई डैब बने जा रहा है अभिनाव से संपक टूड़ क्या लगता है दुबारा जोड़ने का प्यास करेंगे लेकिन महत्पुन जानकारी जो आपके समक्ष रख रहे हैं कि 31 भाशाओ में बने का आयोध्या का टूरिस्ट गाई डैब जिसमें अनासीर परिवन से जूड़ी जानकारी आपको मिल जाएगी बलकि कहां पे इस्तान है कौन सा घूमने वाला महत्पुन इस्तान है हर तरीकी की छोटी से बड़ी जानकारी आपको असानी से इस एप पे प्राप्त हो जाएगी तो महत्पुन इस्तालो की जानकारी भी तो होगी इसी के साथ साथ परिवन के साथनों के बारे में भी आपको सूचना जो है इस एप पे असानी से मिल जाएगी और 31 कुल मिलाकर ऐसी भायवशाय योगी जो इस एप में दी जानी है पार्किंग इस्तल मल्टी लेवल पार्किंग के जानकार भी आपको असानी से यहाँ पे मिल चाहेगे प्रमुक ठहराव इस्तलों का भी पूरी तरीके से विबरन इस एप में दीया जाना है अब बताने के एहमदाबाद के राम भक्तों को सौगात में लिए सीम योगी ने किया है इंडिको की फ्लाइट का उद्गाचन और योध्या से एहमदाबाद तक भरेगी यह उडाने के इंद्री मंत्री जोती रादिते सिंद्या ने भी दिखाई है हारी जंडी तो मैंत्मु जानकारी आप तक पहुचा रहें है जहां इससे पहले प्रदान मंत्री ने इस एरपोर्ट का उद्गाचन किया था और अब स्यम योगी आदितनाथ ने फ्लाइट का उद्गाचन यहाप किया है जो की आयोध्या से एहमदाबाद जाएगी हरी जंडी सीम योगी आदितना तो बड़ी स्वगात राम बक्तो को मिल चुकी है आयोध्या से एहमदाबाद जाने वाली फ्लाइट का उद्गाचन सीम योगी आदितनाथ ने वर्च्वली माध्यम से किया है तो योध्या से एहमदाबाद अब फ्लाइट उड़ान भरीगी अबिनाव आनन्द हमारे से जुट चुके है जारा जानकारी के लिए अबिनाव बड़ी सौगात राम बक्तो को मिल चुकी है अब आयोध्या से एहमदाबाद फ्लाइट जाब पाईगी जी बिल्कुल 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 आपको बता दूँ कि अधिया में आकर सबसे पहले महारती वालमी की इंटरनेशनल एरपोर्ट का उद घाटन भी किया था और वहीं से लगबाद 3600 करून रुप्यक के लोकारफर के परियोजनों का लोकारफर से लेना जी कहता साथ ही साथ आपको बतातो कि आज से आधिया में हमदाब आधिया से और आहमदाबाद की हवाई सेवा लगब 10 वजे लखनों से चीम ने बर्चुल रूप से हवाई से कर दिया है सुभारम कब से कितनी दिनों बाद ये फ्लाइट जो है वो उडान भरे गया मिनव क्या जानकारी इससे जुड़ी हुई जी बिलकुल बता दो कि इसका जो लखनों से ही बर्चुल रूप से सुभे के मुख्या योगी आधियतनात जुड़े हुए थैं जिन्हों में अपने बोदन में भी कहा लोगों को भी बताया कि लगब 10 वजे से उडान भननी थी करें कि दूंद की वज़ा से थोड़ी लेट हो रहा है लेकिन हाना की अभी थोड़ी थीर में आधिया से आमदाबाद के लिए फ्लाइट है बिल्कुल सुजानों से चाली कर दिया जागा यानि कि 22 जन्वरी से पहले पहले अब हर एक सुविदाओ का ध्यान रखा जा रहा है आयोध्या में जी बिल्कुल बता आपको बता तो कि चाहें और एक शूर क्या है कि अधिया में भारतिया में किसी प्रकार की कोई भी कसर नहीं चुड़ रही है बहर आयोध्या की जो ख चाहे वो रेलवेज सेवा हो चाहे बस सेवा हो या अब हवाई सेवा हो बिल्कुल सुचारू से बिल्कुल चालू कर दिया गया है जी ठीक है अब बहुत बहुत धन्यवार आपका तमाम जानकारियों के लिए मैं आभारी हो आदिने प्रधान मंत्री जी का जिन्होंने उत्तर प्रदेश को चौथा इंटरनेशनल एरपोर्ट के रूप में महरसी बालमी की इंटरनेशनल एरपोर्ट अयुद्ध्या प्रदान किया है 30 दिसंबर को इस चौथे इंटरनेशनल एरपोर्ट के उद्धगाटन के साथ ही अयुद्या दिल्ली के बीच में वायु सेवा प्रारम हुई और आज के द्वारा किया जा रहा है और हर्ष का विशय ये भी है कि अयुद्या में मारिशी बालमी की अंतराश्च्य हवाई अड़ा के नामांकरण पर ये जो हवाई अड़ा किया गया है और उस हवाई अड़े से ही 30 तारिक को दिल्ली से जुडाव दो प्लेंस के साथ हम लोग ने करवाई थी इंडिगो और एर इंडिया एक्स्प्रेस और आज के दिवस पर अयोध्या और एहमदाबाद के बीच में एक नवीन कनेक्शन दिया जा रहा है कहने को तो एक कहावत है कि जहां है राम का नाम वहां पूरे होते हैं सारे काम और खबर को नोच से हैं जहां पुलिस और बदमाशों के बीच मुट्पेड हो गई बतादे कि सराफा वेपारी के हत्या रूपियों से मुट्पेड हो गई है जिसमें एक बदमाश की मुट हो गई और एक घायल हो गया साती दो सिपाई भी घायल हो गए तब ही घायलों को अस्पिताल में भड़ती कराया गया है वहीं एडी जी आलोग सिंग ने घटना के बाद पांश्टी में लगाई थी पदादे के बदमाश की पास से जाइस सु ग्राम सोना और पांसु ग्राम चांदी वरामत हुएं साती चार लाग तीस ससार रुपे भी मिले हैं तो शुक्रवार को सराफ़ा वपारी के हत्या रोपियों से पुलिस के में बेड होई है एक बदमाश की मौत हो चुकी है एक घायल हो चुका है तो पुलिस और बदमाश की बीश में मुर्पेड हुई है कनौच में और बता दे कि मुर्पेड में दो सिपाई भी घायल हुए है तो एक बदमाश की मौत हो चुकी है दो घायल हुए इस देके साथ दो सिपाई भी घायल हुए इस पूरे मुटबेड में कॉनाच में यह मुटबेड हुई है पलिस और बदमाश के बीश तो सराफ़ा बैपारी के हत्ते अरोपियों से मुटबेड हुई है पुलिस की और ऐसे में एक की मौत हो चुकी है आरोपी की दो घायल है इस देके साथ दो सिपाई भी इस पूरे मुटबेड में घायल हो चुके हैं बदमाश के से 500 ग्राम सोना 500 ग्राम चांदी वरामत कर लि कि शिवम का ट्यार हमार साथ कनो से जुड़ चुके हैं यह मुटबेड कब होई और क्या जानकारी है इसके बारे में इसके बारे में मुटबेड सुबह साड़े साथ बजी लगबग हुई है यह जो घटना पहले तो घटना करम आपको बता दें बीते पार्च जनवरी को जो साराफा वैसाई इससे गुट्षाज जंग के संदन में लूट होती जिसको साराफा वैसाई को गोली मार दी गई ती इस इलाग के दोरां साराफा कारोवारी की मौत हो गई ती मौत के बाद जिसकी मंगेता ती उसने में फासी लगा के आत्मास्या कर ली ती पूरे मामले में पुलिस काफी आरोपियों को विरप्तार करने की कोशिश कर देए काफी 400 केम्दा की सीचिटीवी करम्दों को खंगाला गया 400 सी फर्देवरा पुलिस को सूस्टना मिली है कि यह जो आरोपी हैं यह उदर गोसाइडन के शितमें थे पुलिस में चारों तरफे जारा बंदी करके जब इन्होंने पुलिस ने आरोपियों को रोकने की कोशिश की तो आरोपियों ने पुलिस को पर फार कर दिया अच्छा है अगर बरामत्गी की बात करें तो गटना में लूटा गया 250 ग्राम सोना और 500 ग्राम चांदीश 4 लाग 30 जार रूपए बरामत्गी, पूरी बरामत्गी की बात करें तो तो कब से पुलिस इनकी तलाश कर रही थी जब आप कामियाबी मिल चुकी है पांच जनवरी को पांच जनवरी से आज ग्यारा शे दिन से लगतार पुलिस इनकी तलाश कर रही थी जो सी सि टीवी सारे खंगाले यारते सी सी टीवी के आदार पुलिस को जैसे जैसे शुत मिल लेते तो पांच जीलों की जो फोर्स है कानपूर बेहात और रहीया इतावा और फरुकावाद वा कंणोर पांच जीलों की तिम ग्यास कर रही थी Analysis पुलिस को काफी बड़ी सबस्ता मिली है जी चीक है शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए और हापुर में पुलिस का ओपरेशन क्लीन लगातार जा रही है बतादी की गड़ कुट वाली पुलिस की चेकिंग के दौरान बदमाश्यों से मुटभेड हो गए जिसमें दोनों फरार बदमाश्यों की तलाश चारी है दोताई नहर पुल के पास चेकिंग की जा रही थी तभी नहर पट्री के किनारे से दो बाइक पर चार युवक आते हुए दिखाई दिये उन्हें रुकने का इशारा किया गया तो वो बाइक तेज भागाने लगे पुलिस प जिनके लिए कॉम्बिंग कराई जा रही है और प्रात्मिक पूछताच में इनका नाम विक्की और आजाद पता चला है और ये लोग गढ़ कस्वे के ही रहने वाले हैं इन पे पहले गोकसी और 307 का मुकदमा भी है और अभी 5 दिन पहले हुई गढ़ में लूट की घटना में भी ये लोग वांचित हैं इनके कबजे से एक काली स्प्लेंडर प्लस बाइक कुल 2200 रुपे लगभग नगद और दो तमंचा जिन्दा कार्तूस खोखा कार्तूस बरामद हुआ है उनको अस्पताल में भरती करा दिया गया है और अग्रिम वैधानी कारवाई प्रचल को लेकर आयोद्या के सबसे नजदी की जनपत बहराईज के भारत नेपाल सीमा पर स्पी व्रिंदा शुकला और नेपाल के अधिकारियों ने अपने अधिनिस्ता अधिकारियों के साथ भारत नेपाल सीमा का जैसा लिया और सुरक्षा समीती के साथ बैठकी साथी गरीबो को कड़कती थन्ड में कंबल भी वित्रित किये देश के लिए बहुत महत्वपून कारक्रम 22 जन्वरी को प्रस्तावित है जो युद्या में राम मंदिर की प्रांप्रतिष्ठा का कारक्रम है तो उसी की समवेदन शीलता को देखते हुए आज यहां पे जो बहराइच जन्प में इंडो नेपाल बॉर्डर है यहां पर मैं आई हूँ और विभिन स्टेकोल्डर को सचेत करने के और उनको थोड़ा सा इलर्ट करने के दिश्ची कोंट से आए हैं यहां पे SSB के साथ भी एक औरनेशन बैठक की गई है जो फ्रंट लाइन फोर्स है जो बॉर्डर को गा साजक तत्व के संबंद में कोई सूचना प्राथ होती है जो की इतने बड़े कारेक्टरम में विगन उत्पन कर सकते हैं तो साथ की साथ यह सूचना पुलिस के साथ साजा की जाए ताकि उस पे तत्काल विदिकारवाई हम सुनिश्चित कर से और गासेबाद के लोनी में पॉजर थाना और सेवाधाम चौकी के बीच राम बिहार मार्केट में मघलवार रात को चोरी हो गए जहां करीब 20 नकाब पोश्च संटू सोनू ज्वेलर्स का श्टि उठाकर 60 लाग के गहने चोरी कर ले गए बता दे की चोर चांदी की मूर्ती पाजेब के साथ सोनी के पॉजरी का बैग और प्लास्टिक का बॉक्स चादर में फरकर ले गए तो वहीं चोरी की घटना सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई हाला कि सुष्टा पर पॉलेस और ज्वेलर्स मौके पर पहुंचे और डी वी आर को कब से मिले का चार्श शुरू करती तो फिलाल के लिए वो लिटर में इतना ही खबर लग अचार शारी है देखते रहें जाओ इस